Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग UPSC 2020 के 101 से लेकर 125 तक के MCQs जो हैं वो कवर करेंगे। इससे पहले के जो भी MCQs हैं 100 तक, उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। अगर अभी तक आपने वो MCQs को सॉल्व नहीं किया है तो you can definitely check them out on my channel और उन क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी स्टार्ट करते हैं 101 से लेकर क्या है क्वेश्चन। तो सुश्रुत मत अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा अश्मरी का उपद्रव है? अश्मरी का उपद्रव आपको बताना है कौन सा है। ऑप्शंस आपको दे के रखी हुई हैं, उनमें से भी आपको चूज करना है कि आगे कौन कौन सी ऑप्शन सही हैं। कोई दो ऑप्शंस यहाँ से आपको सही मिलने वाली हैं। तो क्या है, सबसे पहले पे है वमन दुर्बलता हृत पीड़ा होता है। सेकेंड is विरेचन होता है, दुर्बलता होती है, हृत पीड़ा। थर्ड is दुर्बलता हृत पीड़ा कास एंड फोर्थ is दुर्बलता हृत पीड़ा और कुक्षिशूल। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है कि जो सबसे पहले है वमन दुर्बलता हृत पीड़ा, ये होता है। आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा, अगर कभी किसी को स्टोन हुआ है तो वॉमिटिंग का बहुत ज़्यादा मन होता है ना, नौसिया होता है, वॉमिटिंग होती है, तो डेफिनेटली वमन होता है, दुर्बलता होती है, हृत पीड़ा होता है। और साथ में जो फोर्थ ऑप्शन है जहाँ पे दुर्बलता हृत पीड़ा और कुक्षिशूल है, कुक्षिशूल तो होता ही होता है, तो वो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। Now the next question is, match करना है आपको लिस्ट वन लिस्ट टू के साथ। वन में आपको टाइप ऑफ व्रण दिया हुआ है और लिस्ट टू में उसका जो मॉडर्न साइंस में नेम है वो आपको दिया हुआ है। तो क्या है लिस्ट वन में व्रण क्या है, क्षत, विद, पिशित और घृष्ट है। और लिस्ट टू में है पंचर, एब्रेस्ड, लैसरेटेड और क्रश्ड। तो जो सबसे पहले है which is क्षत, जो क्षत होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं मॉडर्न साइंस में, उसको हम लोग बोलते हैं लेसरेटेड। देन है बी है विद, विद को हम लोग क्या बोलते हैं, पंचर होना, ठीक है, पंचर। देन है पिच्छित, तो पिच्छित को बोला जाता है क्रश्ड एंड ग्रश्ड जो होता है उसको बोलते हैं अब्रेस्ड। तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग है ए का थ्री है, बी का वन है, सी का फोर एंड डी का है टू, जिसके अकॉर्डिंग आपसी आपकी कौन सी ऑप्शन सही हो जाती है, option number third is the correct one. Now the next question is, तो अगेन ये match list one with list two वाला क्वेश्चन है। आपको भी पता होगा इस टाइप के क्वेश्चन अब बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। हर एक क्वेश्चन एग्ज़ाम में, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हो, चाहे psc का है, UPSC का है, MD का है, तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी हो चुकी है। तो क्या है, लिस्ट वन में आपको रक्त मोक्षण के प्रकार बताए हुए हैं और लिस्ट टू में बताया हुआ है कि इसका निर्देश कहाँ पे है, कहाँ पे हम लोग उसको कर सकते हैं। तो रक्त मोक्षण के प्रकार कौन कौन से हैं, सबसे पहले तो है प्रच्छान, देन श्रृंग और अलाबू, सिरावेद और जलोका।
और दूसरी साइड पे क्या है, अवगाढ़ है, पीड़ित, सिरांग, व्यापक रक्त और है त्वक स्थित रक्त। तो यहाँ पे जो सबसे पहले है प्रच्छान, जो प्रच्छान हम लोग क्या कहाँ पे करते हैं, तो प्रच्छान का आएगा मैच विद पीड़ित, ठीक है। उसके बाद है श्रृंग और अलाबू, तो जो श्रृंग और अलाबू के साथ हम लोग करते हैं त्वक स्थित रक्त जो होता है वहाँ पे यूज़ करते हैं श्रृंग और अलाबू को। देन जो सिरावेद है उसके साथ होता है सिरांग, जो व्यापक रक्त है वहाँ पे, और साथ में जो जलोका है उसका अवगाढ़। तो कौन सी ऑप्शन सही हो गई? ए का टू है, बी का फोर है, सी का थ्री है और डी का है वन, जिसके अकॉर्डिंग आपकी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है। Now the next question is, okay, तो ये क्या है, सुश्रुत मत अनुसार निम्न में से कौन से द्रव्य जो है वो भगंदर शोधन हेतु प्रयोग किए जाते हैं? तो कौन कौन से हैं द्रव्य आपको दिए हुए? फर्स्ट ऑप्शन में है दंती, त्रिवत, अपराजिता, कासीस। सेकंड ऑप्शन में है दंती, निम्ब, अर्क, आरगवत। थर्ड इज ज्योतिष्मती, मंगल, तिल और श्याम। और फोर्थ है करंज, निम्ब, जातिफल और दंत। ऐसे वाले जो क्वेश्चंस होते हैं अगर आप लोग इनको बुक में से पढ़ते रहो पढ़ते रहो तो चाहे आप हंड्रेड टाइम्स पढ़ लो आपको याद नहीं होते, ये याद ही होते हैं with the help of MCQs practising. जब आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा MCQs को प्रैक्टिस करते हो तब ये याद हो जाते हैं और फिर भूलते भी नहीं हैं। तो आपको इनको कैसे याद करना है, एमसीक्यू प्रैक्टिस करके ही याद करना है। तो यहाँ पे जो करेक्ट है आपका option that is first option जो है वन और थ्री जो है दोनों ही जो ऑप्शंस हैं वो करेक्ट है, जिसके अकॉर्डिंग भगंदर शोधन हेतु प्रयोग क्या क्या किया जाता है, दंती, त्रिवत, अपराजिता, कासीस, ज्योतिष्मती, मंगल, तिल और श्याम। तो यहाँ पे first and third is the correct one. Now the next question is, Sushruta मत अनुसार अतिदग्ध क्षार प्रयोग के लक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अगर अतिदग्ध क्षार प्रयोग करना है तो उसके जो लक्षण होते हैं उन वो लक्षण के बारे में आपको पूछ रहे हैं, तो कौन कौन से लक्षण होते हैं? फर्स्ट इज ज्वर, दाह, मूर्छा। सेकंड है कंडू, इंद्रिय अप्रसन्न, श्याम वर्ण। थर्ड इज कंडू अति रक्त स्राव ज्वर हो जाता है। एंड फोर्थ है गुद विदारण, अति रक्त स्राव और पिपासा। तो अगर अति दग्ध में क्षार का प्रयोग किया है तो जो लक्षण आते हैं वो सबसे पहले तो ज्वर, दाह और मूर्छा होती है, और उसके बाद जो फोर्थ ऑप्शन है आपकी गुद विदारण, अति रक्त स्राव और पिपासा, ये दोनों ही सही हैं। तो जिसके अकॉर्डिंग आपकी फोर्थ जो ऑप्शन है one and four is the correct one. Now the next question is, In which of the following sites of brain the vestibular schwannoma occurs? तो कहाँ पे ये होता है आपको सिंपली बताना है, साइट बतानी है इसकी। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है, पिट्यूटरी ग्लैंड में होता है, सेकंड इज नर्व शीथ में होता है, third is meninges and fourth is lymph. तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो वेस्टिब्युलर श्वेनोमा है it's a type of tumour. तो ये कहाँ पे हो जाता है, ये होता है नर्व शीथ में, जो कि यहाँ पे है आपका option number second. So second option is the correct one. Now the next question is, Sushruta अनुसार दोष के दूषित होने के कारण पूति नस्य में कौन से अंग शामिल होते हैं? तो जो दोष दूषित हो जाते हैं तो पूति नस्य हो जाता है, और अगर पूति नस्य हो जाते हैं तो कौन कौन से अंग उसमें शामिल होते हैं? This is the question. क्या क्या है हम लोग ऑप्शंस में देखते हैं। फर्स्ट इज जीवा इन्वॉल्व होती है क्या, सेकंड है गल, थर्ड इज तालुमूल एंड फोर्थ इज तुंडिकेशी। तो पूति नस्य के अंदर अगर हम लोग बात करते हैं तो कौन कौन से अंग शामिल होते हैं, उसमें सबसे पहले तो शामिल हो जाता है हमारा गल, और सेकेंड नंबर पे क्या है यहाँ पे तालुमूल। ये दोनों ही यहाँ पे करेक्ट है, गल और तालुमूल, जिसके अकॉर्डिंग टू और थ्री जो है वो थर्ड ऑप्शन में है। तो यहाँ पे कौन सी ऑप्शन करेक्ट हो जाती है, third option is the correct one. Now the next question is, Sushruta अनुसार काच और लिंग नाश के बीच मुख्य अंतर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपको बताना है कि जो काच और लिंग नाश है इन दोनों में मेनली डिफरेंस क्या है। फर्स्ट ऑप्शन इज, यदि तिमिर चौथे पटल को प्रभावित करती है तो स्थिति को काच के रूप में जाना जाता है। तो क्या है कि अगर तिमिर चौथे पटल में हो गया क्या उसको हम लोग काच कहते हैं, ये पूछा हुआ है। सेकेंड इज कि अगर जो तिमिर है वो तीसरे पटल को प्रभावित करती है तो क्या वो जो सिचुएशन है उसको काच कहते हैं। थर्ड ऑप्शन क्या है कि तिमिर जो है वो तीसरे पटल को प्रभावित करे तो क्या लिंगनाश होता है। और फोर्थ है कि जो तिमिर है वो चौथे पटल को प्रभावित करे तो लिंगनाश होता है। तो आपको बेसिकली पता होना चाहिए कि तिमिर कौन से पटल को इफेक्ट करता है तो उसको हम लोग कांच कहते हैं, और कौन से पटल को इफेक्ट करता है तो उसको हम लोग लिंगनाश कहते हैं। ये मेनली आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। इतना बड़ा क्वेश्चन देखकर घबराने वाली तो कोई बात नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में बेसिकली है कुछ भी नहीं, बस उन्होंने लंबा सा उसको खींच दिया है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका सबसे पहले तो सेकंड, जब तिमिर जो है वो तीसरे पटल को प्रभावित करता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग काच कहते हैं। और उसके बाद जो फोर्थ है जिसमें है कि तिमिर चौथे पटल को प्रभावित करता है तो क्या कहते हैं, लिंग नाश कहते हैं। ये दोनों ही यहाँ पे करेक्ट वन है।
सेकेंड और फोर्थ, जिसके अकॉर्डिंग हम हमारी कौन सी ऑप्शन करेक्ट हो गई? Second option is the correct one. यहाँ पे हम लोग हम क्या लिख रहे हैं, सेकेंड और फोर्थ, तो सेकेंड ऑप्शन है correct option. Now the next question is, यहाँ पे क्या है, आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है। तो लिस्ट वन में क्या दिया हुआ है, वर्तम का दोष दिए हुए हैं कौन कौन से हैं, और लिस्ट टू में दिए हुए हैं उसके लक्षणास जो कि आपको मैच करने हैं। तो लिस्ट वन में है, फर्स्ट पे है पोत की वर्तम शर्करा कुंभिका शुष्क अर्श, और लिस्ट टू में क्या है, फर्स्ट इज दीर्घ अंकुर खर अति कष्टकर, सेकंड है वर्तम पक्ष संधि सत कुंभिका बीज सदृश होता है, थर्ड इज सस्य बीज सदृश एवं कंडू स्राव है, और फोर्थ क्या है, खर पिड़का। तो यहाँ पे जो सबसे पहले आपका पोत की, पोतकी इज रिलेटेड विद सरस्य बीज सदृश्य एवं कंडू स्राव होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद जो बी है विच इज़ वर्तम शर्करा, दैट इज़ रिलेटेड विद खर पिड़का। जो थर्ड है कुंभिका, दैट इज़ रिलेटेड विद वर्तम पक्ष संधिसत कुंभिका बीज सदृश्य, और जो डी है दैट इज़ रिलेटेड विद दीर्घ अंकुर खर और अति कष्कर। तो इसके अकॉर्डिंग जो आपकी करेक्ट ऑप्शन है दैट इज़ ए का थ्री, बी का फोर, सी का टू, डी का वन है, which is in the option number third. So third option is the correct one. Now the next question is, तो यहाँ पे है सुश्रुत मत अनुसार शुक्तिका नेत्र के किस भाग को प्रभावित करने वाली व्याधि है। तो पूछा हुआ है कौन से पार्ट में शुक्तिका होता है। फर्स्ट इज शुक्त मंडल में, सेकंड इज वर्तम मंडल में, third is Krishna Mandal and fourth is पक्षम। तो जो शुक्तिका है वो हो जाता है शुक्त मंडल में, नेत्र के जो शुक्त मंडल भाग है उसको प्रभावित करती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number first. Next question is, according to Sushruta the best time to conduct tarpan in the management of eye disease. Eye disease की आपको मैनेजमेंट करनी है तो बेस्ट टाइम क्या है तर्पण करने का अकॉर्डिंग टू सुश्रुत। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है, forenoon only, second is forenoon and afternoon only, third is afternoon and night and fourth है फोरनून एंड नाइट। तो जिन्होंने तो गोविंद पारिक वाली वीडियोस देखी हैं जो मैंने पढ़ाई हैं, ये क्वेश्चन वहाँ पर भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second, forenoon में और आफ्टरनून में जो है ये तर्पण करवाने का टाइम होता है अकॉर्डिंग टू आचार्य सुश्रुत। तो यहाँ पे second option is the correct option. Now the next question is,
तो यहाँ पे आपको match list one with list two दिया हुआ है। लिस्ट वन में क्या है शस्त्रकर्म और लिस्ट टू में है कि कौन सी अक्षी रोग में कौन सा किया जाता है। तो क्या है वन में शस्त्रकर्म है भेदन, व्यदन, लेखन और छेदन। और अक्षी रोग कौन कौन से हैं, कर्दम वर्तम, पोतकी श्यावर्तम, सेकेंड इज कृमि ग्रंथि बिस्वर्तम अंजनामिका, थर्ड इज सिराजाल लोहितवर्तम, फोर्थ इज अन्योवात रक्त अभिष्यंद और अधिमंद। तो सबसे पहले जो फर्स्ट है कि जो भेदन है वो करते हैं कृमि ग्रंथि में, बिस्वर्तम में और अंजनामिका में किया जाता है। देन जो व्यधन है वो किया जाता है अन्योवात, रक्त अभिषंद और अधिमंथ में। जो लेखन है उसको करते हैं कर्दमवर्तम, पोतकी श्यावर्तम में, और लास्ट में जो छेदन है वो किया जाता है सिराजाल लोहित वर्तम में। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन है दैट इज ए का टू, बी का फोर, सी का वन और डी का थ्री है, which is in the option number first. So first option is the correct one. Now the next question is according to Sushruta प्रतिश्याय के पूर्व रूप के लक्षण क्या हैं? तो प्रतिश्याय के पूर्व रूप में कौन-कौन से लक्षण होते हैं? फर्स्ट इज स्नीजिंग होती है क्या, सेकंड है heaviness in the head, third is horripilation and fourth is Vaman. Horripilation क्या हो जाता है? जो आपके गूजबम्स हो जाते हैं उसके लिए है। तो यहाँ पे जो, अ, पूर्व रूप होते हैं ऑप्शंस में पूछा हुआ है कि one and three, one two three, three four या वन फोर कौन कौन से सही हैं आपके पॉइंट्स। तो जो सही पॉइंट्स हैं वो है सबसे पहले स्नीजिंग होता है, then heaviness in the head भी होता है एंड हॉरिपिलेशन भी होता है, जिसके अकॉर्डिंग आपका one two three which is in the option number second is the correct one. Now the next question is, ये है क्वेश्चन कि अष्टांग हृदय के मत अनुसार पूछ रहे हैं रसांजन का प्रयोग कितने समय में निर्दिष्ट है, कितने समय में आपको, अ, जो रसांजन का प्रयोग करना है अकॉर्डिंग टू अष्टांग हृदय पूछ रहे हैं। First is five days, second is six days में करना है क्या, third is four days and fourth is the seven days. तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन है that is option number fourth which is seven days. Okay, अगला क्वेश्चन क्या है? भागवत द्वारा तैल हेतु चिकन पाक किसमें निर्दिष्ट है? ऑप्शंस क्या है? फर्स्ट इज नस्य, सेकंड इज अभ्यंग, थर्ड इज स्नेहपान और बस्ती एंड फोर्थ इज कर्णपूरन। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है आपका that is the option number third which is स्नेहपान और बस्ती। तो अभी ये ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The condition in which there is considerable inequality in refraction between two eyes is known as. ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ समझने वाला है नहीं कि इनइक्वालिटी है in the refraction between two eyes, उसको हम लोग क्या कहते हैं? First option is presbyopia, second is myopia, third is anisometropia and fourth is hypermetropia. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो कौन सा है? That is anisometropia which is the option number third. Next question is incubation period of faucial diphtheria is. Simple question है, बिल्कुल simple. First is one to three days है क्या उसका incubation period, second is seven to fourteen days, third है two to six days and four है टेन टू फिफ्टीन डेज। तो ऐसी चीज़ें आपको ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू प्रैक्टिसिंग से ही याद होती हैं, अदरवाइज आप रट्टा लगाते रहोगे, आपको याद नहीं रहेंगी। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number third which is two to six days. अगला क्वेश्चन है Cholesteatoma refers to condition affecting, कि ये जो कोलेस्टिएटोमा है किसको इफेक्ट करती है? तो ऑप्शंस में क्या है? ब्लड वेसल्स को, हार्ट को, थर्ड इज ईयर को एंड फोर्थ इज आई को। तो ओमा पीछे लिखा हुआ है, ओ एम ए, यहाँ से ही आपको पता चल जाएगा कि ये एक ईयर को इफेक्ट करने वाली प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे कौन सी ऑप्शन करेक्ट है? Option number third which is ear. अगला क्वेश्चन है, Which of the following is an autoimmune disorder? Autoimmune disorder कौन सा है इनमें से, ये आपको बताना है। First option is molluscum contagiosum, second option है keratoconjunctivitis sicca, third is trichiasis and fourth is primary glaucoma. तो यहाँ पे कौन सा है auto immune disorder? I think ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, सभी ने पढ़ा भी होगा। तो इसका आंसर आप लोग मुझे comment section में बताइएगा कि इनमें से आउट ऑफ द ऑप्शंस कौन सा है auto immune disorder. So this question is for you guys. अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रह में वमन एवं विरेचन दोनों का प्रयोग निषिद्ध है? तो कौन सा ऐसा ग्रह है जिसमें आप लोगों को वमन भी नहीं करवाना, विरेचन भी नहीं करवाना, दोनों ही निषिद्ध है, माने कि मना है। तो ऑप्शंस क्या क्या है? फर्स्ट ऑप्शन इज पुंडरीक, सेकंड है Revati, third is Shakuni and fourth is Naigmish. तो किसमें है वमन और विरेचन दोनों ही निषिद्ध? दोनों ही निषिद्ध है रेवती में, रेवती ग्रह में दोनों ही मना है। तो यहाँ पे आपका जो सेकंड ऑप्शन है which is Revati is the correct option. Now the next question is, Kashyap के अनुसार मेदस्वी धात्री में कौन सा कर्म लाभकारी है? जो मेदस्वी धात्री है उसमें आपको कौन सा कर्म करवाना है? फर्स्ट ऑप्शन क्या है? लेखन कर्म करवाना है क्या? सेकेंड इज सिरा कर्म, थर्ड इज छेदन कर्म एंड फोर्थ इज विस्रावन कर्म। तो मेदस्वी धात्री में आप लोगों को करवाना होता है सिरा कर्म, जो कि है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकेंड। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? Second option. Now the next question is, Kashyap के अनुसार क्षीरप अवस्था के लिए कौन सा एक कथन सही है? तो जो भी आपको ऑप्शन दी हुई है इन इनमें से आपको बताना है कि क्षीरप अवस्था के लिए कौन सा एक जो है वो ऑप्शन सही है। फर्स्ट ऑप्शन इज क्षीरप अवस्था जन्म से शुरू होकर दो वर्ष तक होती है। सेकेंड ऑप्शन है क्षीरप अवस्था जन्म से शुरू होकर एक वर्ष तक होती है। थर्ड ऑप्शन इज कि जो क्षीरप अवस्था है वो गर्भ धारण से, मतलब गर्भ जब धारण हो जाता है उसके बाद उसी टाइम पर शुरू हो जाती है और दो वर्ष तक होती है। और फोर्थ ऑप्शन क्या है कि जो क्षीरप अवस्था है वो गर्भ धारण से शुरू होकर के दो वर्ष तक होती है। तो यहाँ पे आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है क्या है क्षीरप अवस्था, हम लोग किसको कहते हैं अकॉर्डिंग टू आचार्य काश्यप। तो जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है that is the option number कौन सी है, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है कि जो अवस्था होती है वो होती है जन्म से शुरू होती है और जाती है, एक्सटेंड हो जाती है अप टू वन ईयर। तो कौन सी ऑप्शन सही होगी? सेकंड ऑप्शन, क्षीरप अवस्था जन्म से शुरू होकर एक वर्ष तक होती है। Second option is the correct option here. Now the next question is, in which of the following conditions the gastric arterial venous malformations is found? Simple सा क्वेश्चन है, गैस्ट्रिक आर्टियल जो वेनस मालफॉर्मेशन है वो किस में होती है, उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है Mallory Weiss tear, second is bleeding peptic ulcer, third is Dieulafoy's disease and fourth is stress ulceration. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है आपका that is the option number third which is Dieulafoy's disease is the correct option here. Now the next question is, Sushruta अनुसार निम्न में से कौन से शुक्लगत रोग हैं? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बस ये बताना है कि शुक्लगत रोग कौन से हैं, कोई ट्विस्ट तो है नहीं इस क्वेश्चन में। फर्स्ट क्या है, स्पोत की, सेकंड इज अव्रण शुक्ल, third is Arjun and fourth is Lohitamra. तो जो इनमें से शुक्लगत रोग हैं वो है थर्ड नंबर वाला जो अर्जुन है और फोर्थ नंबर वाला जो लोहिताम्र है। तो इसके अकॉर्डिंग आपकी ऑप्शन कौन सी करेक्ट है? Fourth option is the correct one, जिसमें थर्ड और फोर्थ लिखा हुआ है। So that option is the correct option which is fourth one.
Now that's it for today's video guys. ये हो गया UPSC के जो हम लोगों ने क्वेश्चन 125 तक सॉल्व कर लिए हैं। अभी 25 क्वेश्चंस और रह गए हैं जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूंगी। आई होप आपको ये वीडियोस हेल्पफुल लग रही हैं। अगर हेल्पफुल लग रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much guys.